आज के आमी बानाते जाच्छी बाटा माच्छर पातोरी चालता दिये नमस्ते दोस्तों आप सब कैसे हैं I hope आप सब अच्छे और मज़े में होंगे चलिए फिर देखते हैं तो इसे कैसे बनाया जाता है अब देख सकते हो सर्सों को मैंने सिल्बर टेपर पीस लिया है चालता को इस पकार से कात लिना है हटा को थोरा सा बोल इसा कहरें बोलने का की खेट हमßen पाज़ादा कावन इस दिपाटी के न्मक तेो को मच्ची को मैणिद करके रखाता उसमें चालता हमने ड्लसा में हंघाए नमक पाछी आइं ॉसको बोल और चालता लिए है अब अब इसमें पीस्टणर मैंने चारटी चमस से भी मिला सकते हो लेकिन मुझे ज्यादा असानी होती है अगर हाथ से मिलाओ तो मच्छी है तो नरम चीज है टूट जाने का डर रहता है तो हमने ये देखिया मिला लिया आज को एक दम से सिंवी थूरा सा सिंव से ज्यादा बट मीडियम से कम रखके आपको थोड़ी देर बात-बात नीचे चलाना है आपको ज्यादा नहीं हलके हाथों से जलाना है क्योंकि मच्छी है तो तूठ जाएगा नहीं तो और कल्हाई का जो पातोरी होता है वो थोड़ा से जला हुआ अच्छा लगता है तब देख पाओगे कि नीचे ब्राउन ब्राउन होने लगा है तभी आपको समझ जाना है कि आपका पातोरी आल्मोस्ट होने लगा है ये गरम भात के साथ खाने में इतना टेस्टी लगता है ना क्या बताओ आपको मैं गैरंटी देके बता सकते हूं कि आप लोगों को जबरदस्त लगेगा थोड़ी देर धक्कन लगाने के बाद देखे हमारा पातोरी बनके तयार है ये और ये आप रोटी या पराटी के साथ नहीं खापाओ कि क्यूटी काटा रहता है अब लोगों को पता होगा मिच्छी भात के साथ ही खाने में ज़दा अच्छा लगता है और चालता दिने के वज़े से थोड़ा सा खटापान है उसमें बहुत ही अच्छा लगता है कि आप लोग जरूर घर पे ट्राइ कीजिए जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो जरूर लाइक और शेर कीजिए थैंक्यू फर वाच्चिंग सी यू नेक्स ब्लोग बाई